नमस्कार दोस्तों, मैं dr.Swapnil sagar jain NIRAMAY HOMEOPATHY के अपने इस यूट्यूब channel पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज मैं आपसे बात करने वाला हूं gingko biloba के बारे में। ये एक ऐसा पौधा है जो एक विलुप्त पौधा मान लिया गया था कुछ समय पहले तक, लेकिन बाद में पता चला कि ये अभी भी दुनिया में पाया जाता है और उसको एक, चूंकि उसका विवरण बहुत सारी किताबों में बहुत अच्छी दवा के रूप में दिया गया था, तो उसको फिर फर्टिलाइज किया गया, बहुत सारी जगहों पे इसकी खेती की जाने लगी और आज इसको एक बहुत अच्छी दवा के रूप में जाना जाता है। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि हम gingko biloba का यूज़ यानी कि उपयोग किन किन चीज़ों में कर सकते हैं और उसका उपयोग करने के क्या-क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, ये जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। दोस्तों, gingko biloba को हर व्यक्ति को यूज़ नहीं करना चाहिए। तो इस वीडियो में मैं आज आपको वही जानकारी दूंगा कि इसके क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। तो दोस्तों, यदि हम इसके उपयोग के बारे में बात करें तो इसका सबसे ज़्यादा उपयोग किया जाता है आंखों के बीमारियों में। जैसे कि सबसे प्रमुख जो इसका उपयोग है वो ग्लूकोमा के केसेस में किया जाता है। ग्लूकोमा एक ऐसी बीमारी होती है जिसमें आंख के अंदर का प्रेशर बढ़ने के कारण, दबाव बढ़ जाने के कारण व्यक्ति के जो देखने की क्षमता होती है वो प्रभावित होती है और उसको धीरे-धीरे दिखाई देना बंद हो जाता है। उस कंडीशन में हम gingko biloba के मदर टिंचर की पाँच-पाँच बूंद दिन में तीन बार आधे कप या एक कप पानी में मिला के पी सकते हैं। इसका जो अगला उपयोग है दोस्तों वो टिनिटस के केस में किया जाता है। टिनिटस वो बीमारी जिसमें कि कानों में घंटी जैसी आवाज़ सुनाई देती है, विसिल जैसी आवाज़ सुनाई देती है, चिर्पिंग साउंड आता है, पक्षियों जैसी आवाज़ें सुनाई देती हैं। उन सारी कंडीशंस में gingko biloba के एक्सट्रैक्ट का यानी कि मदर टिंचर का उपयोग किया जाता है और बहुत सारी स्टडी इस पे की गई हैं और बहुत अच्छे रिजल्ट इसके देखने को मिलते हैं। इसकी टिनिटस के केसेस में दस-दस बूंद सुबह और शाम आधे कप या एक कप पानी में मिला के इसके मदर टिंचर की पीने से बहुत अच्छे रिजल्ट देखने को मिलते हैं। इसके साथ में दोस्तों इसका अगला उपयोग किया जाता है एंटी डिप्रेसेंट के रूप में। बहुत सारी स्टडी में ये पाया गया है कि जिन लोगों को मानसिक तनाव की किसी भी प्रकार की कोई समस्या होती है, अवसाद की कोई समस्या होती है, उन लोगों में gingko biloba का जो मदर टिंचर होता है वो बहुत अच्छे रिजल्ट देता है और उस स्थिति में इसके मदर टिंचर की दस बूंद सुबह और दस बूंद शाम को आधे कप या एक कप पानी में मिला के पिलाने से कंटिन्यू दो तीन महीने तक अच्छे रिजल्ट देखने को मिलते हैं। इसके बाद जिन लोगों को मानसिक एकाग्रता की कमी होती है, ऐसे बहुत सारे बच्चे होते हैं, ऐसे बहुत सारे व्यक्ति भी होते हैं बड़ी बड़ी उम्र के, जिनमें कि attention deficit hyper activity syndrome या डिसऑर्डर की शिकायत होती है, ए डी एच डी जिसे कहा जाता है, इन लोगों में attention deficit hyper activity disorder के कारण एकाग्रता नहीं रहती, वो किसी जगह पे एक जगह टिक के काम नहीं कर पाते हैं। तो ऐसे लोगों के लिए ये मदर टिंचर बहुत ज़्यादा फायदेमंद होता है और इसके मदर टिंचर की पाँच-पाँच बूंद दिन में तीन बार आधे कप या एक कप पानी में मिला के ए डी एच डी के केसेस में देने पर, यानी कि attention deficit hyper activity disorder के केसेस में देने पर बहुत अच्छे रिजल्ट देखने को मिलते हैं। इसके साथ साथ इसका उपयोग दर्द और सूजन को कम करने के लिए भी किया जाता है। जिन लोगों में जोड़ों के दर्द की शिकायत होती है, इन्फ्लेमेशन की शिकायत होती है, खास तौर से आर्थराइटिस के केसेस में, यानी कि गठिया या वात रोग जो होते हैं उनके केसेस में gingko biloba का बहुत अच्छा इस्तेमाल किया जाता है। और gingko biloba के मदर टिंचर की पाँच पाँच बूंद दिन में तीन बार देने से न केवल दर्द में अंतर मिलता है बल्कि सूजन में भी कमी आती है। इसके साथ में हार्ट के केसेस में यानी कि हृदय संबंधी रोगों के लिए भी gingko biloba एक बहुत अच्छी मेडिसिन मानी जाती है। और इसके मदर टिंचर का उपयोग हम लोग जिन लोगों को हाइपरट्रॉफी ऑफ हार्ट हो जाती है यानी कि जिनके दिल का आकार बड़ा हो जाता है किसी बीमारी के कारण, उन लोगों में यदि gingko biloba के मदर टिंचर का उपयोग किया जाता है तो उसमें बहुत अच्छे रिजल्ट देखने को मिलते हैं। हार्ट की मांसपेशियों पे इसका बहुत अच्छा प्रभाव होता है। जिन लोगों को इस तरह की परेशानी होती है उनको gingko biloba के मदर टिंचर की पांच पांच बूंद दिन में तीन बार आधे कप या एक कप पानी में मिला के पिलाना चाहिए। हार्ट पे इसकी मांसपेशियों पे एक्शन के साथ साथ ये हमारे रक्त प्रवाह को भी बहुत अच्छा बनाता है। जिन लोगों को रक्त के प्रवाह में किसी तरह की कोई परेशानी होती है, जिनके शरीर में ऑक्सीजन की कोई कमी होने लगती है रक्त प्रवाह में अवरुद्ध हो जाने के कारण यानी कि कमी आ जाने के कारण, उन लोगों में भी gingko biloba का मदर टिंचर बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होता है। इसके साथ साथ ही दोस्तों gingko biloba का उपयोग सनस्क्रीन के रूप में भी किया जा सकता है। gingko biloba प्राकृतिक रूप से सूर्य की हानिकारक किरणों को हमारे चेहरे से और हमारे शरीर के अंदर जाने से रोकता है। तो इसका एक लोशन बनाना, बनाना पड़ता है, उससे ये बनाया, उससे हमें सनस्क्रीन के रूप में इसके अच्छे रिजल्ट मिलते हैं। उसके बनाने की विधि मैं आगे के वीडियो में आपको बता दूंगा। तो सनस्क्रीन के रूप में भी इसके मदर टिंचर का उपयोग किया जा सकता है। इसके साथ साथ जिन लोगों के बालों की कोई समस्या होती है, डैंड्रफ की शिकायत होती है, बाल उनके बड़े जल्दी जल्दी सफ़ेद हो जाते हैं, बाल बहुत ज़्यादा टूटते हैं, वो लोग नारियल के तेल में इसके मदर टिंचर को मिला के यदि लगाते हैं तो एक लोकल एप्लीकेशन के रूप में उसके बहुत अच्छे रिजल्ट देखने को मिलते हैं। इसके अलावा भी दोस्तों कैंसर, गठिया, इन सब बीमारियों में gingko biloba के मदर टिंचर का उपयोग किया जाता है। यदि हम इसकी बात करें कि इसके साइड इफेक्ट क्या होते हैं तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा ध्यान देना ज़रूरी होता है दोस्तों। gingko biloba का उपयोग किया तो जा सकता है, लेकिन यहाँ पे सबसे ज़रूरी बात जो जानने वाली ये है कि किसी भी डॉक्टर से पूरी जानकारी लिए बिना और अपना चेकअप कराए बिना हमें gingko biloba का यूज़ नहीं करना चाहिए, क्योंकि इसके अंदर बहुत ज़्यादा एलर्जिक कंडीशंस पाई जाती हैं, एलर्जिक चीज़ें पाई जाती हैं, जिसके कारण किसी व्यक्ति की मौत भी हो सकती है। तो ये जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि क्या gingko biloba आपके शरीर के लिए सूटेबल है, आपके शरीर पे अच्छा काम करेगा या नहीं करेगा। इसके साथ साथ जो माताएं अपने बच्चों को स्तनपान कराती हैं उन माताओं को भी बिल्कुल भी gingko biloba का उपयोग नहीं करना चाहिए। ये बहुत ज़्यादा यहाँ पे प्रिकॉशन या ध्यान देने वाली बात होती है कि जिन महिलाओं में स्तनपान जो महिलाएं करा रही हैं उनको gingko biloba का उपयोग नहीं करना है। इसका जो तीसरा साइड इफेक्ट है वो है थायराइड कैंसर। बहुत अधिक मात्रा में यदि gingko biloba का सेवन हर दिन किया जाता है तो लोगों में थायराइड कैंसर होने की संभावनाएं होती हैं। इसके साथ साथ रक्त स्राव यानी कि हेमरेज भी इसके कारण होता है। तो खास तौर से वे महिलाएं जो कि गर्भवती होती हैं, प्रेग्नेंट होती हैं, उन महिलाओं में तो gingko biloba का यूज किसी भी प्रकार से नहीं करना चाहिए।
जिन लोगों को हार्ट से संबंधित कोई दवा चल रही होती है उन लोगों को भी बिल्कुल भी gingko biloba का यूज़ नहीं करना चाहिए। gingko biloba एक अच्छी मेडिसिन है, इसका उपयोग किया जा सकता है, लेकिन इसमें सबसे ज़्यादा जो ध्यान दिया जाता है वो इसके साइड इफ़ेक्ट्स के कारण दिया जाता है। इसके बहुत सारे साइड इफ़ेक्ट होते हैं, तो बिना किसी डॉक्टर से संपर्क किए हमें gingko biloba का उपयोग बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों ये जो सारी जानकारी है ये gingko biloba के लिए है। ये मदर टिंचर के रूप में homeopathy में इसका उपयोग किया जाता है, बहुत अच्छे रिजल्ट देता है बहुत सारी बीमारियों में। तो आप इसको किसी भी होम्योपैथिक मेडिकल स्टोर से ले सकते हैं, कहीं भी ये दवा आसानी से किसी भी मेडिकल पे homeopathy वाले बड़े आसानी से मिल जाती है, लेकिन बिना डॉक्टर की सलाह के इसका उपयोग ना करें। आज के इस वीडियो में दोस्तों फिलहाल इतना ही। आगे के वीडियोस में मैं आपसे बात करूंगा कुछ नई बीमारियों के बारे में और उनकी होम्योपैथिक दवाओं के बारे में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।
दोस्तों, होम्योपैथिक दवाओं को खाने का सबसे अच्छा तरीका होता है कि हम हमेशा खाली पेट इन दवाओं को खाएं। जिन दवाओं को दिन में केवल एक बार खाना है उन्हें सुबह खाली पेट खा लेना चाहिए। मुंह में अच्छे से कुल्ला करके, गार्गल्स करके मुंह को साफ कर लेना चाहिए और उसके बाद हमें होम्योपैथिक दवाई खा लेना चाहिए। जिन दवाओं को दिन में दो बार या तीन बार या चार बार खाना होता है, उन दवाओं को खाली पेट खाने का मतलब होता है कि हम उन दवाओं को खाने के लगभग आधे घंटे पहले या फिर दो से ढाई घंटे बाद ही खाएं, और उस स्थिति में भी हमारे मुंह में किसी भी वस्तु का, किसी भी चीज़ का स्वाद नहीं होना चाहिए, ना ही हमारे मुंह में किसी भी चीज़ की गंध होना चाहिए, जिससे कि ये होम्योपैथिक दवाएं हमारे शरीर पर बहुत अच्छे तरीके से काम कर सकती हैं। तो हमें हमेशा ये ध्यान रखना है कि जब भी हम होम्योपैथिक दवा खाएं, हमेशा खाली पेट खाएं और हमारे मुंह में किसी भी चीज़ का स्वाद या किसी भी चीज़ की स्मेल ना हो। अब बहुत सारे लोग ये सोचते हैं कि हम कच्चा प्याज खा सकते हैं या अदरक खा सकते हैं या हींग खा सकते हैं या इलायची खा सकते हैं या नहीं। बिल्कुल आप इन चीज़ों का इस्तेमाल कर सकते हैं। होम्योपैथिक दवाओं को खाते समय आप इन सभी चीज़ों को बड़ी आसानी से खा सकते हैं। बस याद ये रखना है कि जब भी आप होम्योपैथिक दवा खाएं, इनमें से किसी भी वस्तु का, किसी भी चीज़ का स्वाद आपके मुंह में ना हो। यानी कि जब भी आप इन्हें खाएं तो इनके खाने से या तो आधे घंटे पहले होम्योपैथिक दवा खा लें या फिर इन्हें खाने के दो ढाई घंटे बाद, जब कि आपने मुंह में अच्छे से कुल्ला कर लिया हो, अच्छे से गार्गल्स कर लिए हो, तब इन होम्योपैथिक दवाओं को खाएं तो आपको हमेशा homeopathy के सबसे अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। लोग गलती यही कर देते हैं कि वो प्याज खाना छोड़ देते हैं, कच्चा प्याज, लहसुन, अदरक, हींग सब खाना छोड़ देते हैं, लेकिन फिर भी उनको मुंह में सफाई ना होने के कारण होम्योपैथिक दवाओं का अच्छा रिजल्ट देखने को नहीं मिलता है। ये होम्योपैथिक दवाएं आपको किसी भी ऑनलाइन फार्मेसी पर या आपके घर के नज़दीक किसी भी होम्योपैथिक मेडिकल स्टोर पर बड़ी ही आसानी से उपलब्ध हो जाएंगी। ये दवाएं हर होम्योपैथिक फार्मेसी पे उपलब्ध होती हैं, हर ऑनलाइन फार्मेसी पर उपलब्ध होती हैं, इसलिए आप वहां से इन दवाओं को प्राप्त कर सकते हैं। NIRAMAY HOMEOPATHY क्लिनिक से ना ही किसी मरीज को कोई दवा बेची जाती है और ना ही कोई दवा भेजी जाती है।